हेलो एवरीवन, जय हिंद, नमस्कार, welcome you all to mission competition. आप सभी का स्वागत है। आप सभी को सबसे पहले राधे राधे, जय श्री राम। सो देखिए, एक बहुत ही बढ़िया और पॉजिटिव न्यूज़ आ रहा है Bihar Health Department की ओर से, यानी बिहार स्वास्थ्य विभाग की ओर से, जो कि इसमें देखिए सी एच ओ का जो है, सी एच ओ का माफ़ करिएगा, पद आया हुआ है और इसमें पैंतालीस सौ से अधिक पदों पे यहाँ पे बहाली हुई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देखिए एग्ज़ाम बिल्कुल ही पारदर्शी होने वाला है, क्योंकि ये सी बी टी बेस्ड एग्जामिनेशन है, तो कोई इसमें सेटिंग और ऐसा कुछ भी इन सब चीज़ों का बात ही ख़त्म हो जाता है। तो इसमें क्या सारा डिटेल है सब कुछ चलिए हम लोग देख लेते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें हर एक चीज़ का आपको ए टू जेड जानकारी देंगे। आपका सिलेक्शन प्रोसेस कैसे रहेगा, एज कब से कब तक ले रहा है, ए टू जेड जानकारी आपको इसमें हम देंगे। तो जितने भी लोग अगर आप लोग एलिजिबल हैं तो इसको डेफिनेटली भरिए, क्योंकि ये बहुत ही बेहतरीन आपके लिए मौका है। अच्छा, यहाँ पे कुछ लोग ऐसा बोलेंगे कि ये तो पहले भी आया हुआ था, तो एग्जैक्टली देखिए पैंतालीस सौ पदों पे ये बहाली पहले भी आई हुई थी, मैं आपके साथ शेयर कर दूं, लेकिन उसको फिर कैंसिल कर दिया गया। कैंसिल क्यों किया गया? वो जो 65% वाला जो रिजर्वेशन वाला जो मामला था, इस चीज़ को लेकर कैंसिल किया गया था, रोस्टर में प्रॉब्लम हो रहा था, ठीक है, तो इस वजह से पूरा इसको कैंसिल कर दिया गया और दोबारा से अब इसको फिर से निकाला गया है और इसका फॉर्म जो है ध्यान रखिएगा फिल होना स्टार्ट हो चुका है। तो चलिए सब कुछ हम डिटेल आपको बता देते हैं, उसके बाद आप लोग जाके फॉर्म भर लीजिएगा। तो इसमें सबसे पहले काम की चीज़ से स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे online application and fee submission start date जो है बोला जा रहा है एक तारीख से आपका जो है यानी कल से स्टार्ट हो चुका है, लेकिन जो कंप्लेन आ रहे हैं स्टूडेंट्स के, कल लिंक एक्टिव हुआ नहीं था, ठीक है, और आज भी जो है लिंक अभी तक एक्टिव हुआ नहीं है। मे भी हो सकता है कल से लिंक एक्टिव हो जाए, मतलब देख लीजिए इसको आपको जितना ही अगर डिले अगर होता है तो आपको और भी टाइम दिया जाएगा। तो लिंक आपको आजकल में एक्टिव हो जाएगा, मे बी एक्टिव हो गया हो, अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तक एक्टिव हो गया हो, ठीक है, तो आप लोग एक बार देख लीजिएगा। और 21 तक ये फॉर्म फिल होगा, ये भी ध्यान रख लीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो एज का जो कट ऑफ आपसे बोला जा रहा है वो एक दस यानी एक अक्टूबर से ही आपसे एज का कट ऑफ मांगा जा रहा है, ध्यान रखिएगा इस बात का। अब आगे मिनिमम और मैक्सिमम एज कितना कितना है वो भी अभी बताएंगे। देखिए फ़ी की बात कर ले तो यहाँ पे ई बी सी, अनरिजर्व्ड और बी सी वगैरह सबसे पाँच सौ रुपये मांगा जा रहा है, मेल से फीमेल से ढाई सौ रुपया और एस सी एस टी से ढाई ढाई सौ रुपये मांगा जा रहा है और फिजिकली डिसेबल लोग से भी ढाई सौ रुपया। अब एज लिमिट देखिएगा यहाँ पे क्या बोला जा रहा है यहाँ पे कि अनरिजर्व्ड और ई डब्ल्यू एस से अगर आप हैं तो मेल हैं तो बयालीस तक आप यहाँ पे आपका मैक्सिमम एज तक आप भर सकते हैं और फीमेल है तो फोर्टी फाइव तक, बी सी बी सी वाले पैंतालीस पैंतालीस, ऐसी जो है वो फोर्टी सेवन के एज तक के लिए एलिजिबल हैं। तो यहाँ पे साफ साफ दे दिया है। अब यहाँ पे देखिएगा मिनिमम जो एज है आपका एक दस के हिसाब से यानी एक अक्टूबर 2024 से 21 साल कंप्लीट होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल होंगे फॉर्म भरने के लिए, ठीक है। तो आपका एज वगैरह सब कुछ यहाँ से क्लियर हो गया। अब देखिएगा maximum five years of age relaxation will be applicable to departmental candidates. तो वैसे कैंडिडेट जो ऑलरेडी डिपार्टमेंटल हैं, जो मतलब नियुक्त हैं और वो प्रमोशन के लिए ये वाला फॉर्म भरेंगे तो उनका जो है पाँच साल का जो है रिलैक्सेशन उनके एज में दिया जाएगा, ठीक है। Ten years relaxation in age will be admissible to person with benchmark disability. अगर वैसे कुछ जो दिव्यांग लोग होते हैं उनके लिए 10 साल के लिए यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया गया है। जिनका क्राइटेरिया सेट होगा उस हिसाब से वो लोग फुलफिल करेंगे तो उनको दिया जाएगा, ठीक है। बाकी चलिए अब हम लोग देखते हैं कि क्या क्या कितना कितना सैलरी वगैरह क्या रहने वाला है। तो यहाँ पे देखिएगा सैलरी आपका देखिएगा remuneration each community health officer यानी सी एच ओ जो है entitled to a remuneration honour honorarium of rupees forty thousand, चालीस हज़ार आपका सैलरी रहेगा पर मंथ, ठीक है। Of this thirty two thousand per month admissible यानी बत्तीस हज़ार फिक्स रहेगा and remaining rupees eight thousand per month is to be paid as performed linked payment, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे आपका थर्टी टू थाउजेंड जो है ये फिक्स है, ये आपको एकदम हंड्रेड परसेंट मिलना ही मिलना है। बाकी का जो आठ हज़ार का जो और है ये आपके परफॉर्मेंस पे डिपेंड करेगा। अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा उस बेसिस पे आपको ये एक्स्ट्रा एट थाउजेंड भी पे करा जाएगा। तो यहाँ पे परफॉर्मेंस के हिसाब से ही कैलकुलेट होगा, ये क्लियरली यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। अब देख लीजिए पोस्ट वगैरह सब देख लीजिए। अनरिजर्व्ड की बात करें उसमें देखिएगा 736 पोस्ट है ओपन, ठीक है, जिसमें से फीमेल के लिए 243 और नौ सौ उन्यासी जो है यहाँ पे ओवरऑल बोला जा रहा है। ओपन यानी कि मेल के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। और इसमें बाहरी जो राज्य वाले होंगे वो भी इसमें आ जाएंगे मेल, ध्यान रखिएगा। ई डब्ल्यू एस में एक सौ उनसठ हो जाता है ओपन और छियासी फीमेल के लिए। एस सी के लिए यहाँ पे एक ग्यारह सौ छः और एक सौ सैंतीस फीमेल के लिए, टोटल बारह सौ सैंतालीस। ओवरऑल ये सारा मिला के आपका पैंतालीस सौ पोस्ट है, ठीक है। क्लियर है इतनी बातें। चलिए अब देखिए क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है यहाँ पे, ये आप देख लीजिएगा। एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है, तो बेसिकली अगर आप जो है बीएससी नर्सिंग में आप कर रखे हैं with successful completion of six month integrated curriculum of certificate in community health CCH from an Indian Nursing Council, State Nursing Council, recognized university और university from academic year 2020 onwards। तो बेसिकली अगर आप सी एच एस कर रखे हैं, नर्सिंग का कोर्स वोर्स कर रखे हैं और छः महीना तक अगर आप कम काम कर चुके हैं तो आपको प्रायोरिटी दी जाएगी। Post basis BSc nursing with successful completion of six month integrated curriculum of certificate course community, तो यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप ये कर रखे हैं तो बेसिकली या तो ये आप फुलफिल कर लीजिए या फिर ये कर लीजिए, दोनों में से कोई एक आपके पास ये डिग्री होना चाहिए, है ना। Note for clarification purpose the academic year preferred for integration of middle level health provider means the student who have undergone fourth year BSc nursing and second year post BSc nursing in the year 2019 to 2020 onwards and have passed the course successfully, उन्हीं को प्रायोरिटी यहाँ पे दिया जाएगा। तो यहाँ पे क्लियरली सब कुछ मेंशन कर दिया गया है। बाकी आप लोग यहाँ पे सारी चीज़ें देख सकते हैं। अगर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर आप लोग इसके लिए एलिजिबल हैं तो मैं बोलूँगा डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट इस फॉर्म को आप लोग ज़रूर भरिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखिए एक चीज़ आपको और भी हम क्लियर कराते हैं। State Health Society Bihar invites online application from candidate from the post of community health ऑफिसर। और यहाँ पे देखिएगा ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है, ठीक है, यानी ध्यान रखिएगा अब ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है, लेकिन आप सब जान रहे हो एक बार अगर गवर्नमेंट में एंट्री मिल गई, किसी भी डिपार्टमेंट में एंट्री मिल गई और आप यहाँ पे अगर एक्सपीरियंस आपने गेन कर लिया, उसके बाद आपको हटाया नहीं जाता। एक्सपीरियंस गेन करने के बाद इसी कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस एम्प्लॉयज़ को फिर परमानेंट जो है बना दिया जाता है। ये बिहार का नियम रहा है शुरू से। तो बेसिकली आपके दिमाग में एक चीज़ होना चाहिए, हमको एंट्री चाहिए डिपार्टमेंट के अंदर में। तो आई होप इस वीडियो के माध्यम से जितना जानकारी मैं आपको देना चाहता था आपको मिल गया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए और कोई भी दिक्कत हो वीडियो को ज़्यादा शेयर करिए। जय हिंद।